Hare Krishna. आज हम डिस्कस करेंगे कि मेडिटेशन क्यों हमें करना चाहिए, स्पिरिचुअल मेडिटेशन के फ़ायदे क्या हैं और क्यों। तो पहला पॉइंट ये है कि हमने पहले डिस्कस किया है कि कैसे बॉडी स्पेस, जो हम शरीर और इंद्रियों के स्तर पर जब रहते हैं, उससे कभी खुशी नहीं मिलती। अगर हम माइंड, इंटेलिजेंस, ईगो के स्पेस में रहते हैं तो वो भी अनसस्टेनेबल है, उससे भी फ़ायदा नहीं होगा। एक्चुअल पीस, सुकून और आश्रय का अनुभव, शांति का अनुभव तब होता है जब हम हार्ट, सोल स्पेस में जब हम रहते हैं। इसीलिए ज़रूरी है कि हम स्पिरिचुअल मेडिटेशन प्रैक्टिस करें। जैसे उदाहरण के लिए आप देखिए, आप बॉडी को लीजिए, अगर हम हमेशा भोग, आनंद, सुख, प्लेजर, इंद्रिय इंद्रिय विषय वस्तुओं का स्पर्श करने का अगर इच्छा रख रहे हैं तो क्या प्रॉब्लम होता है? तो ये शरीर और इंद्रियों का इस तरह से बनावट है, एक रूल है कि अगर हम कुछ भी भोग करेंगे उसका डबल सफरिंग हमें मिलता है। ये दुनिया का लॉ है। तो इसीलिए आप देखिए कि अगर आप फॉर एग्जांपल एक गुलाब जामुन है, आपने गुलाब जामुन खाया, वो गुलाब जामुन से आपको बहुत भोग, आनंद मिला, पर अगर आप दूसरा गुलाब जामुन लेंगे तो थोड़ा शायद और बढ़ेगा सुख, पर तीसरा लेंगे और कुछ समय बाद अगर ज़बरदस्ती आपको वही गुलाब जामुन खाना पड़े तो वही गुलाब जामुन से आपको तकलीफ होगी। मतलब द ऑब्जेक्ट, जो वस्तु हमें सुख देता है इस भौतिक जगत में, वही वस्तु हमें बाद में दुख देता है। और हम इसीलिए हमें हमें परेशानी होती है क्योंकि हम केवल सुख चाहते हैं, तो ये सस्टेनेबल नहीं है। जो भी हम भोग करते हैं उसका डबल हमें मिजरी मिलता है। जैसे आप कॉइन, आप सिक्का उछालोगे तो हेड्स मिलेगा तो टेल्स भी मिलता है, केवल हेड्स नहीं मिलेगा। तो उसी प्रकार ज़िंदगी में केवल खुशी नहीं मिलेगी। जैसे बहुत लोग कहते हैं, आप अधिकांश लोगों से पूछोगे वो सब लोग जो है इस दुनिया में वो लंबा जीवन जीना चाहते हैं। अधिकांश लोग कहते हैं कि I want to live a long life. आप उस व्यक्ति से पूछिए जो लंबा ज़िंदगी, जो लंबा एक लाइफ जीना चाहता है, उसे पूछिए क्या आप बूढ़ा होना चाहते हैं? नहीं, हम बूढ़ा नहीं होना चाहते, पर लाइफ लंबा चाहिए। या कोई कहेगा मुझे सुंदर पत्नी या हैंडसम पति चाहिए, पर उसके नखरे नहीं चाहिए, है ना। तो ऐसे हमें एक ही एक ही चीज़ चाहिए रहता है लाइफ में। कोई कहेगा मुझे पैसा बहुत चाहिए, पर पैसे के साथ जो टेंशन आता है, एंग्जाइटी आता है, वो नहीं चाहिए, तो ये नहीं होगा। पर जब हम बॉडी और सेंसेस के स्पेस में रहते हैं तो हम केवल इंद्रिय विषय वस्तुओं से जो सुख मिलता है उसकी कामना रखते हैं, और वो जो लाइफ है, वो जो ज़िंदगी है, उसमें कभी हमें खुशी नहीं मिल सकती, क्योंकि ये तो शास्त्रों में भी लिखा है, यही संस्पर्शजा भोगा दुख योनय एव ते आद्यंतवंत कौन्तेय न तेषु रमते बुधा।
जो विषय वस्तुओं का जो संपर्क होता है, संस्पर्शजा भोगा, और उससे जो भोग हम करते हैं, दुख योनय एवते, केवल दुख उससे प्राप्त होता है। क्योंकि आद्यंत वंत आदि भी है और उसका अंत भी है, उस सुख का बिगिनिंग और एंड है। न तेषु रमते बुधा, जो बुद्धिमान व्यक्ति है वो इसमें रमण नहीं करता। तो ये हो गया बॉडीली स्पेस। कुछ लोग क्या कहते हैं, नहीं मैं तो केवल माइंड इंटेलिजेंस ईगो के स्पेस में रहता हूँ, इतने सारे प्रॉब्लम सॉल्व करता हूँ। प्लीज़ रिमेंबर, हमने डिस्कस किया पहले प्लेजर सीकर, प्रॉब्लम सॉल्वर और पीस एक्सपीरियंसर। जो प्लेजर सीकर रहता है, जो जो भोग की इच्छा रखता है, वो केवल शरीर और इंद्रियों के उसमें उलझा रहता है। जो प्रॉब्लम सॉल्व करके जो सुख पाना चाहता है वो माइंड इंटेलिजेंस ईगो की दुनिया में रहता है, उसको भी कभी सुख सुख नहीं मिल सकता, क्योंकि मन जो है उसका डेफिनेशन बाय नेचर वो चंचल है। मन आपको कभी खुश नहीं रहने देगा, क्योंकि मन का नेचर है कि वो हमेशा असंतुष्ट रहता है। मामुपेत्य पुनर्जन्म दुखालयम अशाश्वतम, इस जगत को बनाया ऐसे भगवान ने, अमेजिंग क्रिएशन है। आप एक सिंपल एग्जाम्पल लीजिए आपकी जीवा का, आपका टंग, अगर आपके दांत में दर्द है एक दांत में, तो आपका जो जीव है वो सीधा उस दांत पर ही जाएगा। हालांकि बाकी जो इकतीस दांत हैं आपके वो ठीक हैं, पर आपकी जीवा वहाँ पर नहीं जाएगी। जहाँ पे प्रॉब्लम रहता है वहीं पर हमारा फोकस चला जाता है। हालांकि हमारे हमारी ज़िंदगी में हमें बहुत सारे ब्लेसिंग्स मिले हैं, पर हमारा माइंड क्या करता है, वो ब्लेसिंग्स पर ध्यान नहीं देता। माइंड को, मन को हमेशा प्रॉब्लम्स और जो नहीं मिला है उसी पर फोकस करने की इच्छा है। तो इसलिए माइंड भी हमें कुछ नहीं, खुशी नहीं दे सकता। शरीर और इंद्रियां हमें सुख नहीं दे सकते, क्योंकि ये तो नश्वर है। और मन, बुद्धि, अहंकार भी हमें सुख नहीं दे सकता। केवल आत्मा ही है जो हमें शाश्वत आनंद प्रदान कर सकता है। इसलिए मेडिटेशन बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब हम आत्मा के साथ कनेक्ट करते हैं, हम एक शाश्वत स्तर पर जी रहे हैं, तो उस उस समय we experience deep spiritual happiness. इसलिए शास्त्रों में बताया गया है कि कैसे अगर हम अपने जो रोजचर्या के जो जीवन है, अगर हम उसमें नियमित रूप से कुछ समय निकाल कर if we enter that space of shelter, आश्रय का स्पेस पे जब हम एंटर करते हैं, तो उस समय we experience deep happiness. Hare Krishna.
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.